देश में इस वक्त बिजली संकट की वज़ा से कोईले को लेकर बहस छड़ी हुई है सवाल के जा रहे हैं कि अगर कोईले की सप्लाई की यही हालत रही तो क्या भारत के सामने इस से उबढ़ने के लिए कोई रास्ता है दरसल आज देश में जो उर्जा संकट की स्थिती बनती दिख रही है वो कोई एक दिन की स्थिती नहीं बलकि इसके असर आगे भी देखने को मिल सकते हैं इसलिए हम अपनी इस खबर में आपको बताएंगे कि आखिर ये संकट किस वज़े से है और कोईले की पूर्ती क्यों नहीं हो पा रही है और इसके पीछे आखिर क्या वज़ा है आखिर क्यों है संकट ये बात सभी को पता है कि थर्मल पावल प्रांट्स को कोईले की पडियाप्त आपूर्ती नहीं होने की वज़ा से देश में बिजली संकट पैदा होता दिख रहा है दूसी तरफ कोरोना काल में बंद पड़े उद्योगों में फिर से पूरी चमतामिक के साथ काम शुरू हो गया है इसलिए बिजली की मांग में भारी व्रद्धी हो गई है ऐसे में मांग और सप्लाई के बीच का यंतर बिजली संकट पैदा कर रहा है ये सबसे बड़ी वज़ा है और ये लोगों को समझना भी चाहिए क्यों नहीं हो रही कोईले की आपूर्ती ये सबसे बड़ा सवाल है और हर कोई इस सवाल का जवाब जानना चाहता है तो सुनिए भारत में कोईले का विशाल भंडार होने के बाब जूद ये अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए विदेश के कोईले का आयात करता है ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में कोईला खनन के काम में लगी कमपनिया जरूरत को पूरा नहीं कर पाती है वो उतना कोईला खनन नहीं कर पाती जितना भारत को जरुद होती है दोसी तरफ दुनिया के सबसे बड़े कोईला बंडार वाला देश चीन भी परिशान है वहां के भी खादानों में परियाप्त मात्रा में कोईले का खनन नहीं हो पा रहा है क्योंकि चीन ने अपने बड़े खादानों की सुरक्षा ओडित करवा रहा है पिछले दिनों खादान में हो दुरगटना को देखते हुए ऐसा करवाय जा रहा है इसलिए वहां भी कोईले का संकट है इसका असर अंतराष्टे बाजार में भी देखने को मिल रहा है क्योंकि वहां भी कोईले की आपूर्ती कम हो गई है इंडोनेशिया और कई अन्य देशों में भारी बारिस की वज़य से वहां उत्पादन नहीं हो पा रहा है प्रभावित हुआ है दूसी तरफ चीन अपनी बिजली जरुतों को पूरा करने के लिए किसी भी कीमत पर अंतराष्ट ये बाजार से कोईला खरीदने को उतारू है इस कारण बीते कुछ महीनों में कोईले के दाम में लगातार व्रद्दी देखी गई है अब आप कोईले की जरुत को इस चीज़ से भी समझ सकते हैं कि बिजली उतपादन के छित्र में भारत कोईले पर कितना निरभर है अब कोईले का विकल्प क्या हो सकता है ये भी एक बड़ा सवाल है तो समझ ये देश की आर्थिक विकास की दर और तेजी से बढ़ती ओर्जा जरुरतों को पूरा करने के लिए भारत के पास अब भी कोईले का कोई पुक्ता विकल्प नहीं है मतलब अभी भी बिजली कोईले से ही बनेगी भारत ही नहीं बलकि चीन का भी यही हाल है चीन में भी ओर्जा की मांग बेहत तेजी से बढ़ रही है और वो भी अपनी आधी ओर्जा जरुरतों को पूरा करने के लिए पूरी तरह से कोईले पर निर्बार है इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़ा यह है कि कोईले के अलावा ओर्जा उत्पादन के तमाम अन्यसरोत्र काफी महंगे हैं जैसे डीजल, पैट्रोल, बाकी चीजे ऐसे में भारत की अर्थव्यवस्ता महंगे उर्जा के इस बोज को धोने में शक्षम नहीं रहेगी क्योंकि अगर डीजल से बिजली बनाई जाएगी तो जाहिर तोर पर भारत में भी बिजली महंगी हो जाएगी और भारत अर्थव्यवस्ता उस महंगे बोज को धोने की ताकत नहीं रखती है इसी वज़ा से कोईले से बिजली बनाई जाती है तो आप समझ गए होंगे कि भारत में कोईले की कमी क्यों है और कोईला महंगा क्यों हो रहा है आपका हमारी इस रिपोर्ट पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं